प्रतिपदा तिथी दिन में दो बज़े तक लगी रहेगी तत्पस्चाद दितिया तिथी प्रारम्भ हो जाएगी जंद्रमा मूल नक्षत्र में पूरे दिन चलते रहेंगे जिसके नक्षत्र स्वामी केतु है आज के जन में जातक सुंदर, चंचल प्रवृत्ति वाले, बुद्धिमान, धहर्यवान, उत्साही, धन और एश्वरे से युक्त होते हैं ऐसे जातक तिब्र अस्मासर्ति वाले हर कारे में निपुड, दूसरे की बात समझने में कुशल, तर्ख करने की प्रवृत्ति वाले, नेत्रित करने की विशेय सुदूची रखने वाले, उन्नती, गामी और उच्चभिलासी होते हैं यदि सहयोगी लगन रहा, ब्रिहस्पती और केतु की स्थिती अनकूल रही तो पूर्ण सफल होंगे चंद्रमा सुबह 6 बज कर 10 मिनट से धनू राशी में अगले धाई दिनों तक चलते रहेंगे, जिसके राशी स्वामी ब्रिहस्पती देव हैं आज चंद्रमा की यूती सनी के साथ बनी रहेगी, मगन नक्षत्र केतु का होगा, जिससे मामसिक और इस्थिता, विचारों में बार बार परिवर्तन का होना, अडियल प्रवरित्ती और भ्रमर सील विचारधारा कायम रहेगी समय समय पर हतोचाहित होने की भावना और मन में नकारात्मक विचारों का उतार चड़ाओ भी संभाव है, हलाकि धन और आय संबंधी मामले प्रभावित नहीं होंगे अधिकतर प्रया सार्थक होंगे और क्रिया सिलता बनी रहेगी, मगर परिशितियों को ध्यान में रखते हुए भावा वेश में आकर कोई भी महतुकुर्णियन लेना उचित नहीं होगा साथ ही मौसम संबंधी संक्रमण होने का खत्रा बनता है, स्वास संबंधी सावधानिया अपेच्छी थे मेश राष्ट के जात्कों के लिए स्वास संबंधी सावधानी रखनी चाहिए, हलाकि कारेच्छेतर में महनत की प्रबृति बनी रहेगी और मन मुताबिक काम हो सकता है कुछ कामों में देरी हो सकती है, मगर ब्यावसाई की योजनाओं का विकास होगा और उससे संबंधित मामलों में सहीयोग भी मिलता रहेगा सरकारी कामकाज में भी लाब संबह है और नई कारी योजनाओं की प्रिष्ट भूमी तैयार होगी आर्थिक वक्ष मजबूत रहेगा, प्रबल उत्साह और कारी उर्जा बनी रहेगी मगर मानसिक दबाव माता के स्वास की चिंता मधूर संबंधों में कमी और जोड़ों में तकलीव संभावित है बिद्यार्थियों के लिए आज का दिन सफलता दायक से दोगा बिद्यार्थियों के जात्कों के लिए स्वास संबंधी सावधानी रखनी चाहिए चंद्रमा शनी की यूती आठमे घर में धहर संयम और स्वास संबंधी संवेदन सिलता का संकेत देता है दिढ़ निश्चाय और कारी उर्जा मानसिक अस्तर पर प्रभावित होगी योग और आर्थिक लाव संभव है संतान संबंधी मामलों में अनुकूलता बनी रहेगी विद्यार्थियों को अध्यान अध्यापन में सफलता मिल सकती है प्रयास जारी रखें और वाहन सावधानी से चलाएं मिथुन राशे वाले जात्कों के लिए कारी च्छेतर में निरंतर्ता बनी रहेगी मगर हर काम में प्रयास अधिक करना पड़ेगा सकारात्मक पेरणा मिलती रहेगी उत्साह और सकारात्मक कारी उर्जा साज़ेदारी के कामों में लाभ दिलाएंगे मगर कुछ काम संपन होने में देरी हो सकती है चंद्रमा केतु के नक्षत्र में सन्वी के साथ चलते रहेंगे मानसिक दबाव और उत्साहिंता संभावित है फिर भी आर्थिक लाव सामाने रहेगा मगर आपसी संबंध प्रभावित होंगे कमर में जकडन और पेट संबंधी दिक्कते संभावित है विद्यार्थियों को सुक्षा प्रत योगिता में सफलता मिलेगी और वैवाहिक मामले सफल रहेंगे करकराशी के जात्कों के लिए कारेच्छेत्र की प्रेणा बनी रहेगी उत्साह और कारेच्छमता में उतार चड़ाव भी बना रहेगा हलाकि नए प्रस्ताव और नई क्यार योजनाओं में लाव मिलेगा आथिक लाव के इस्तिती अनकूल रहेगी स्वार संबंधी मामलों में सावधानी अप्रेक्षित है पाचन तंत्र और पेट के निचले हिस्से में जटिलताएं संब्भावित है चंद्रमा और सनी की यूती छठे भाव में बनी हुई है साजेदारी के कामों में लाव मिलेगा और कुछ कामों में नकारात्मक विचारधारा उत्सा की कम्वी और विशाद की इस्तिती भी संब्भावित है वहां चलाने में सावधानी बरते हैं विद्याथियों के लिए आज का दिन सामाने रहेगा और सिक्षा प्रत्योगता में सफ़वता संब्भावित है सिंहरासिक जात्मक के लिए कारेच छेद्र के विस्तार की मानसिक्ता बनी रहेगी और निरेंतरता बनाए रखने में सकारात्मक पेरणा जारी रहेगी काम करने के प्रती दिढ़विस्पास और सकारात्मक उत्सा कायम रहेगा आठिक लाफ सामाने रहेगा नीजी निवेस की योजनाय लावदायक रहेंगी मगर सानी चंद्रमा की यूति पहल करने की प्रवृति को प्रभावित करेगी स्वासंबंधी जटिलताय संभावित हैं कमर और पेट संबंधी सावधानी बनाए रखें विद्याथ्यों के लिए आज का दिन अच्छा रहेगा अध्यान अध्यापन में सफलता मिलेगी और सही योग जारी रहेगा नयायाले यावाद विवाद संबंधी मामलों के लिए आज का दिन अनकूल रहेगा और वैवाहिक प्रस्ताव अनकूल रहेंगे कन्याराज के जातों के भागेवस काम अच्छे होंगे और आथिक लाफ मन मुताबिक मिलता रहेगा कारियोजनाओ की निरंतर्ता बनी रहेगी और साजेदारी की कामों में लाब मिलेगा नीजी समंधों में तनाव, माते स्वास्त की चिंता, मानसिक भ्रम और निर्ने लेने में और संतुष्टी का संकेद ही मिलता है मगर आप अपने पेशाने के तरीके और वानी की मधूरता से मामले को नियंतित करने में सफल रहेंगे नई कारियोजनाव और निवेश के लिए आज का दिन अनकूल है, विद्याथियों को अध्यान अध्यापन में मेहनत के अनुरूप सफलता हासिल होगी मगर स्वास्त समंधी मामलों में सावधानी रखनी चाहिए तुला राशी के जात्मों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा है, प्रयासों का दोर जारी रहेगा, सकारात्मा पूर्जा और आपने श्वास में बृद्धी होगी पारिवारिक प्रेड़ना से लाब संभव है, नई कार्यों जिनाओं में सरकारी विभाग और अधिकारियों का सहयोग बना रहेगा और आप अपने लक्ष तक पहुंचने में सफल रहेंगे मगर कारेचर में संगर्स की इस्थित्वी और मानसिक चिनता संभावित है और कुछ कामों में ब्यावसाइक विवाद और धनहानी का संकेर भी मिलता है मगर साजेदारी लावदायक रहेगी संतान समद्धि सुप समाचार मिल सकता है और विद्याथियों के लिए आज का दिन सफलता दायक सिद्ध होगा ब्रिश्यक रासे वाले जात्कों को धैरी और सहियम से काम लेना चाहिए सनी चंद्रमा की युत्वी दूसरे भाव में बनी हुई है परिस्तितियों के अनुसार मानसिक्ता में सुधार और वाणी में मधूरता कारेच्षेटर में सफलता दिलाने का काम कर सकती है आर्थिक लाव सामाने रहेगा, साजहेदारी लाव रायक रहेगी और कारेचित का दिश्तार होगा वैवाईक मामलों के लिए आजगादी ननकूल रहेगा पारिवारिक दायत की पूर्ती में खर्च हो सकता है मगर मौसम संबंदी जटिलताओं का संकेत भी मिलता है मिलती रहेगी दिढ़िच्छा सकती के साथ मेहनत करने की प्रवरिती बनी रहेगी मगर त्वरित भावावेश में आने की मामसिकता भी संबावित है वाणी की मिदूरता के साथ अपने उपर नी अंत्रन रखना चाहिए नविन कारियोजनाओं के प्रस्ताव सामने आएंगे और प्रतियोगी भावना बनी रहेगी यात्रा संबावित है स्पास संबंदी साथानी के साथ वहां साथानी से चलाएं विद्ध्यार्ठियों को सिक्षा प्रत्योगता में साहियोग मीलेगा और सफलता संभावित है प्रयास जारी रखें मकर राष्ट के जात्वों के लिए कारे संबंधित भागदोड़, अनावसक यातुरा और अनावसक खर्च से संबंधित मामले संभावित है चंद्रमा के केतु के नक्षत में होने से और सनिकी यूती कारेचत में कमी मानसिक दबाव और नेतित करने की छमता प्रभावित करेगी हलाकि आथिक लाव की स्थिती सामान रहेगी नीजी निवेस और साजेदारी के कामों के लिए आज का दिन उचित नहीं होगा विभागी करमचारियों को उचित दिशा निर्वेस मिलता रहेगा और स्वास संबन्धी आवसक सावधानी रखनी चाहिए वहां सावधानी से चलाएं और चिकित सकी ये दिशा निर्वेस का पालन करते रहें विध्याथी अध्यान अध्यापन में प्रयास जारी रखें सफलता संभावित है कुम्भराज के जातों के रुके हुए कामों में गती आएगी और सरकारी काम काजपूरे होंगे आथिक लाब की इस्तिति मन मुतादिक बनी रहेगी आपके प्रयास करने की छमता और बुद्धी कोशल का इस्तेमाल सकारादमक रूप से जारी रहेगा प्रतियोगी भावना विक्सित होगी और नए प्रस्ताव के लिए संभन्धित अधिकारियों का सहयोग मिलता रहेगा मगर अनावर्शक विवाद भी संभावित है सहयोग आर्थिक पक्स में मजबूती और रुके हुए काम के संपन कराने का संकेत मिलता है मगर सनी चंद्रमा की यूती से कामों में अवरोज और उत्साहिंता की स्थिती संभावित है संबंधित मामलों में अनावर्शक खर्च और यात्रा की संभावना भी बनती है फिर भी आठिक लाव सामाने रहेगा सरकारी कामकाज पूरे होंगे और विभागी सहयोग बना रहेगा मन में ना कारात्मक भाव ना आने बें रादमिश्वास को बनाए रखें स्वास संबंधि मामलों में सावधानिय प्रेक्षित है विद्ध्याथी अध्यान अध्यापन में प्रयास जानी रखें और वयवाएक मामलों के लिए आज का दिन अन्कूल रहेगा आज के लिए बस इतना ही कल फिर मिलेंगे ओम नमाश चुगाहें